जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों,
आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों को नवरात्रि की संपूर्ण जानकारी देंगे। जैसे नवरात्रि में पूजा के लिए पूजन की सामग्री की क्या लिस्ट है, kalash sthapana की विधि क्या है, कलश कौन से पात्र में स्थापित करें, ज्वार कैसे बोएं, कलश में क्या डालें, कलश पे नारियल कैसे रखें, अखंड ज्योति की सही दिशा क्या है, नवरात्र के दौरान कौन से मंत्र का जाप करें और कौन से पुस्तक का पाठ करें, नवरात्र के नौ दिनों में माँ को भोग कब और क्या लगाएं। साथ ही साथ अगर आप नवरात्रि का नौ दिनों का व्रत रख रही हैं तो व्रत के दौरान क्या खाएं क्या नहीं खाएं। जी हाँ दोस्तों, नवरात्रि की संपूर्ण पूजा की विधि बताएंगे कि आप नवरात्र में नौ दिनों का व्रत रख रही हैं तो आपको इन चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। नवरात्रि में माँ दुर्गा के नौ रूपों, नौ शक्तियों का पूजन किया जाता है। नवरात्रि के पूजन की शुरुआत पहले दिन kalash sthapana के साथ होती है। आने वाले नौ दिनों तक लोग व्रत, उपवास और माँ दुर्गा के सप्तशती पाठ तथा जागरण, हवन आदि भिन्न भिन्न तरह से पूजन करते हैं। नवरात्रि के पूजन से पहले पूजन की सामग्री हमें जान लेना जरूरी होता है ताकि पूजन के दौरान हमें पूजन सामग्री को लेकर परेशान न होना पड़े। तो चलिए जानते हैं नवरात्रि पूजन के लिए पूजन की कौन सी सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी। तो सामग्री की पूरी लिस्ट क्या है।
अगर आप कलश की स्थापना कर रहे हैं तो kalash sthapana के लिए एक कलश, यह कलश आप या तो मिट्टी के, तांबा के, कांसे के, पीतल के या चांदी के ले सकते हैं, लेकिन भूल कर भी स्टील का कलश नहीं रखना है। इसके साथ ही जटा वाला नारियल, आम के पत्ते, हल्दी, कुमकुम, चंदन, अक्षत, जल, सिक्के, नए लाल कपड़े का टुकड़ा, पुष्प, कलश से बड़ी मिट्टी की थाली जिसे कस्तरी भी बोल सकते हैं, प्लेट भी बोल सकते हैं, नौ अलग-अलग अनाज के बीज अगर संभव हो तो इत्यादि की आवश्यकता होगी kalash sthapana के लिए। अब माँ दुर्गा की पूजा के लिए क्या सामग्री होगी तो लाल कपड़ा, श्रृंगार की सामग्री, अखंड दीपक के लिए दीपक, दीपक में डालने के लिए तिल का तेल, सरसों का तेल या घी, कलावा या कपास की बाती, गंगाजल पूजा स्थल को स्वच्छ करने के लिए, धूप, एक चौकी, देवी की मूर्ति, फोटो फ्रेम रखने के लिए, अगरबत्ती, नारियल, अक्षत, पान, सुपारी, देवी दुर्गा की तस्वीर, कुमकुम, हल्दी, चंदन, गुलाल, गुलाब जल, कपूर, पवित्र धागा जिसे कलावा बोलते हैं, मिठाइयाँ, फूल, फल, केला और कोई अन्य फल आप ले सकते हैं, लौंग, इलायची, बतासा, नैवेद्य, सिक्के, प्रसाद रखने के लिए एक थाली की ज़रूरत होगी तो आप पीतल की थाली एक अवश्य रखें। kalash sthapana के लिए चलिए कौन से सामग्री की ज़रूरत होगी, तो जैसे ज्वार बोने के लिए मिट्टी का पात्र, साफ सुथरी मिट्टी, जौ या गेहूं, घट स्थापना के लिए कलश, शुद्ध जल, गंगा जल, कलश को ढकने के लिए ढक्कन, मिट्टी, आम के पांच पल्लव, रोली, मौली, सुपारी, हल्दी की गांठ, सिक्का, इत्र, दुर्वा, अक्षत, जटा वाला नारियल, लाल कपड़ा नारियल लपेटने के लिए, फूल, माला, फल, मिठाई, धूप, दीप इत्यादि सामग्री। उसके सबसे पहले आपको क्या करना है, पूजा स्थल यानी जहाँ पर kalash sthapana करना है उसे साफ कर ले गंगा जल से। पात्र में मिट्टी की एक परत डालें, फिर जौ डालें। ध्यान रहे कि जौ घुने हुए नहीं हो, दाना उसका पुष्ट होना चाहिए, तभी आपके ज्वार हरे भरे निकलेंगे। मिट्टी की दूसरी परत डालें, पुनः जौ डालें एवं पुनः मिट्टी की एक परत डालकर जौ को पूरी तरह से ढक दें और थोड़ा शुद्ध पानी छिड़क कर पात्र के बीचों बीच कलश को रख दें। कलश पर स्वास्तिक बनाकर कलश में मौली बांधें। कलश में गंगा जल थोड़ा सा और शुद्ध जल लेकर पूरा भर दें। कलश में सुपारी, हल्दी की गांठ, एक रुपये का सिक्का, अच्छा दुर्वा, फूल और इत्र डालकर आम के पत्ते रखकर ढक्कन से ढक दें। ध्यान रखें कि ढक्कन को चावल से भरना है। उसके ऊपर नारियल में लाल कपड़ा लपेटकर मौली बांधकर कलश पे रखें। ध्यान रखें कि नारियल जटा वाला होना चाहिए और नारियल का जटा वाला भाग आपके मुख के तरफ होना चाहिए। तो इस प्रकार आप कलश की स्थापना कर सकते हैं। kalash sthapana के बाद हाथ जोड़कर देवी देवताओं का आह्वान करना है। कलश की पूजा करें, टीका, धूप, दीप, अक्षत से। अगर आप अखंड ज्योत जलाते हैं तो अखंड ज्योत जलाएं। तत्पश्चात माता का चौकी लगाएं। अखंड ज्योत आपको अष्टदल कमल के ऊपर रखना है। अखंड ज्योत में जो भी तेल या घी डालेंगे तो ध्यान रखना है कि वो तेल और घी नौ दिनों तक चले। बाती भी ऐसी रखनी है कि बाती भी नौ दिनों तक जले, बाती ख़त्म नहीं होनी चाहिए, समाप्त नहीं होनी चाहिए, इसलिए बाती लंबी रखें। इसके लिए सवा हाथ के कलावे की बाती बनाई जाती है।
अखंड ज्योत जलाते समय ध्यान रखना है कि ज्योत का मुख पूर्व या फिर उत्तर दिशा में होना चाहिए। अखंड ज्योत जलाने से पहले हाथ जोड़कर श्री गणेश, देवी दुर्गा और शिव जी की आराधना अवश्य करनी चाहिए।
नवरात्र के दिनों में माँ दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए चंदन की माला लेकर प्रतिदिन ओम दुर्गाय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। मान्यता है कि इन मंत्रों के जाप से माँ दुर्गा प्रसन्न होती है। इसके अलावा आप नौ दिनों तक दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं तो बेहतर परिणाम मिलेंगे। साथ ही बता दें कि माँ दुर्गा को भोग क्या लगाना चाहिए, तो आप नौ दिनों में माता के नौ स्वरूपों को अलग-अलग प्रकार के उनके प्रिय भोग लगा सकते हैं। उसका वीडियो मैंने डाला है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। साथ ही अगर बता दूं कि navratri में माँ दुर्गा को हर दिन सात इलायची और मिश्री का भोग लगाना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से सुख और वैभव की प्राप्ति होती है। ध्यान रखें कि माँ की पूजा सुबह और शाम दोनों समय करनी है तथा भोग भी आपको दोनों समय ही लगाना होगा। अब चलिए जानते हैं कि अगर आप नवरात्र के व्रत रख रहे हैं तो व्रत के दौरान आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। तो नौ दिनों के व्रत में अन्न का सेवन भूल कर भी आपको नहीं खाना है। आपको बता दें कि इन दिनों आप एक टाइम फलाहार रहें और एक टाइम आप सेंधा नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। सेंधा नमक का इस्तेमाल आपको संध्या समय में पूजा के बाद करना है। फल में आप कोई भी फल ले सकते हैं, चाय, कॉफ़ी, ड्राई फ्रूट्स ये सब ले सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि सेंधा नमक में आप सिंघाड़े के आटे का हलवा, कुट्टू का आटा, समा का चावल, मखाने फ्राई करके साबूदाने की खिचड़ी आप बना लें, ये सब आप ग्रहण कर सकते हैं।
तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.